हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है santiago martin और इनको Lottery King के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने electoral bond scheme को कंप्लीट तरीके से स्क्रैप कर दिया, लेकिन जब ये स्कीम एक्टिव था तब santiago martin ने ऑलमोस्ट सभी पॉलिटिकल पार्टीज को बढ़ चढ़कर फंड किया। उसी बीच जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी था वो था टीएमसी और BJP पार्टी। लेकिन साथ में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स ने ये कंसर्न भी रेज किया था कि santiago martin बढ़ चढ़कर Tax Evasion and Money Laundering जैसे काम में लिप्त हैं, लेकिन उसके बावजूद हम कह सकते हैं कि स्टेट्स और सेंटर बढ़ चढ़कर santiago martin के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करते हैं और उनको ऑलमोस्ट खुला छूट दे दिया जाता है अपने काम को करने के लिए। इस वीडियो में हम आगे जानेंगे कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट्स ने santiago martin को उनका काम करने दिया, लेकिन उसके पहले थोड़ा सा याद दिला दूं कि एग्जैक्टली electoral bond scheme क्या था। तो जैसा कि हम सभी को पता है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए फंड्स की आवश्यकता होती है, वैसे ही किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज को चलाने के लिए फंड्स की आवश्यकता होती है। तो ये स्कीम एक तरीका था जिसके तहत आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज को फंड्स दे सकते थे। लेकिन इसमें एक जो सबसे बड़ा कंसर्न था वो ये था कि एग्जैक्टली पॉलिटिकल पार्टी ए को किसने फंड किया, ये चीज कभी भी पब्लिक डोमेन में नहीं आता। कहने का मतलब है कि एग्जैक्टली उस पॉलिटिकल पार्टी को फंड्स कहां से आ रहे, इसके बारे में कभी भी एक आम जनता अगर जानना चाहती तो उनको कभी भी ये बात मालूम नहीं पड़ता। और इसी बात को ऑलमोस्ट बेस बना के सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि ये कंप्लीट तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इस स्कीम को रूलिंग गवर्नमेंट यानी कि BJP इंट्रोड्यूस किए थे साल 2019 में, और इसी साल के 15 फरवरी को इस स्कीम को कंप्लीट तरीके से खत्म कर दिया जाता है। साथ में इस बॉन्ड को इशू करने का जो अथॉरिटी था वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के कुछ सिलेक्टेड ब्रांचेस के पास था। ये था Indian Express का आज का ये आर्टिकल है जहां पे बताया गया है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बढ़ चढ़कर ये बताया था कि santiago martin या इनकी कंपनी बढ़ चढ़कर मनी लॉन्ड्रिंग या Tax Evasion में लिप्त है। वहीं अगर बात किया जाए कि santiago martin ने कितना फंड किया, तो जब से electoral bond scheme को 2019 से इंट्रोड्यूस किया गया था और जब तक ये स्कीम को स्क्रैप नहीं किया गया था तब से लेके अब तक इन्होंने 1368 करोड़ का फंड दिया था। तो यहाँ पे कहने की जरूरत नहीं है कि अगर कोई भी कंपनी इतना बढ़ चढ़कर फंड्स देता है तो उसे भी रूलिंग गवर्नमेंट से कुछ उम्मीद होता है। वहीं अगर हम इस आर्टिकल को और पढ़ते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि ना कि सिर्फ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बल्कि सेंट्रल एजेंसीज ने भी ये कंसर्न रेज किया था कि santiago martin की जो कंपनी है Future Gaming, ये मनी लॉन्ड्रिंग और Tax Evasion में लिप्त है। BJP पार्टी के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिनका नाम है Sujay Patil, जो कि Ahmednagar Maharashtra से हैं। इन्होंने पिछले साल दिसंबर के महीने में फाइनेंस मिनिस्टर को लेटर लिखा था जहां पे ये कंसर्न रेज किया गया था। ना कि सिर्फ Sujay Patil के द्वारा ये कंसर्न रेज किया गया था बल्कि BJP के एक और एमपी जिनका नाम उन्मेष पाटिल था, जो कि जलगांव से हैं, जो फिलहाल शिवसेना में हैं, उन्होंने भी ये कंसर्न रेज किया था कि Future Gaming के द्वारा बढ़ चढ़कर मनी लॉन्ड्रिंग या Tax Evasion जैसे काम में या काम को प्रमोट किया जा रहा। क्योंकि बात निकली है लॉटरी की, इसलिए मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि लॉटरी किस स्टेट में इंट्रोड्यूस होगा ये कंप्लीट तरीके से एक स्टेट सब्जेक्ट है। यानी कि अगर फॉर एग्जाम्पल बिहार में कल को सरकार लॉटरी को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं तो ये कंप्लीट तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में होता है कि वो किस तरीके से लॉटरी को इंट्रोड्यूस करेंगे।
वहीं पे बढ़ चढ़कर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स में लॉटरी वहां पे मिलते हैं, यानी कि गवर्नमेंट उसको प्रमोट करता है वहां पे। इसी बीच बहुत सारे ऐसे भी कंसर्न्स रेस किए गए हैं जहां पे जो एक लीगल तरीका होता है लॉटरी को बेचने का, उस लीगल तरीका को जानबूझ के इग्नोर किया गया है ताकि किसी भी तरीके से टैक्सेस को बचाया जाए और बढ़ चढ़कर मनी लॉन्ड्रिंग को प्रमोट किया जाए। और इस आर्टिकल को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा कि जितने भी जो स्टेट्स हैं जहां पे santiago martin अपने बिजनेस को करते हैं, वहां पे ऑलमोस्ट सारे स्टेट्स को मालूम था कि santiago martin Tax Evasion कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद इनके ऊपर जिस तरीके से कार्रवाई करना चाहिए था और ये कार्रवाई नहीं किया जाता है। जब Sujay Patil BJP में थे तो इन्होंने लेटर लिखा था December 20, 2023 को, जहां पे इन्होंने ये क्लेम किया था कि किस तरीके से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के जो डिपार्टमेंट है वो कंप्लीट तरीके से कठपुतली की तरह काम करते हैं santiago martin के सामने। इसी लेटर में आगे बढ़ते हुए Sujay Patil कहते हैं कि जहां पे Future Gaming यानी कि santiago martin की जो कंपनी है वो एक दिन में 70 करोड़ का लॉटरी को बेचते हैं, वहीं पे जो टैक्स जनरेट होता है यानी कि जो जीएसटी जनरेट होता है वो महज 30 करोड़ होता है एनुअली। तो कहने का मतलब है जहां पे एक कंपनी 70 करोड़ का बिजनेस ऑन डेली बेसिस कर रहे हैं, वहीं पे वो कंपनी उस राज्य को सिर्फ 30 करोड़ का जीएसटी या टैक्स दे रहे हैं। तो इन सब चीजों को पढ़ के आपको भी डेफिनेटली समझ में आएगा कि ये मानना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि जो केंद्र सरकार है या जो स्टेट्स है उनको इसके बारे में खबर नहीं होगा। वहीं पे उन्मेष पाटिल जो जलगांव से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो दो लेटर लिखते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री को और एक लेटर लिखते हैं यूनियन मिनिस्ट्री को, लेकिन इनके लेटर का कोई खास जवाब नहीं दिया जाता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि बढ़ चढ़कर इनके कंसर्न को इग्नोर किया जाता है। वहीं पे जब the Indian Express के द्वारा कॉन्टैक्ट किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को तो वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है और साथ में कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से भी। इसी बीच santiago martin के ऊपर बहुत सारे ऐसे केसेस भी चल रहे थे, लेकिन उसके बावजूद इन सब केसेस में कोई खास प्रोग्रेस नहीं देखा गया, या, या तो यूं कह लें कि जिस हिसाब से इनके ऊपर कार्रवाई करना चाहिए था वो कार्रवाई नहीं किया गया। अगर हम साल 2019 की बात करें तो ईडी ने इनके ऊपर एक मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया था, जहां पे उसी साल कुछ 250 करोड़ का इनके एसेट्स को फ्रीज किया गया था। और इसी में आगे बढ़ते हुए साल 2022 ने ईडी ने दोबारा से इनके लगभग 410 करोड़ के एसेट्स को फ्रीज किया था, लेकिन सिर्फ 5 दिनों के बाद ही ये 100 करोड़ का electoral bonds को परचेस करते हैं। तो मोर और लेस हम कह सकते हैं कि एक तरफ से santiago martin के कंपनी के ऊपर कार्रवाई किया जा रहा था और दूसरी तरफ santiago martin बढ़ चढ़कर electoral bond scheme को परचेस कर रहे थे। लेकिन वहीं इन सब आर्टिकल्स को पढ़ के ये समझ में आता है कि इनका बिजनेस जो था वो एज यूजुअल चलता हुआ जा रहा था, जहां पे एक तरफ ये मालूम तो पड़ रहा कि इनके ऊपर कार्रवाई किया जा रहा, लेकिन उस कार्रवाई का जो ग्राउंड में इफेक्ट है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल था। वहीं अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि किस तरीके से स्टेट्स और सेंटर दोनों मिलके santiago martin के बिजनेस को प्रमोट करते हैं और साथ में santiago martin भी स्टेट्स और सेंटर के साथ मिलके उनको फंड्स करते हैं और अपने बिजनेस को एज यूजुअल चलाते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.